गाइज आजकी वीडियो किसी बुक की नहीं है और ना ही किसी चत्क की है आजकी वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पर है इसे आपको सुनना चाहिए हमारे देश में हिजाब को लेकर सपोर्ट में बोरा जा रहा है कि स्कूल्स और कॉलोजिस में हिजाब अलाव होना चाहिए इस बात को लेकर हमारे देश में आंदलन है वहीं दूसरी तरफ इरान में प्रोटेस्ट हो रहा है हिजाब को लेकर कि जो हिजाब है वो गुमेंज के लिए चोईस होने चाहिए कि उनकी मर्दी हो पहनना तो वो पहने और ना मर्दी हो तो ना पहने लेकिन भारत में स्कूल्स और कॉलोजिस में ये हो रहा है कि वो अगर पढ़ने जाएंगी वहां की चात्रा है तो वो हिजाब पहन कर ही जाएंगी वरना नहीं जाएंगी अगर उन्हें हिजाब नहीं पेहने दिये जाएगा तो वो एक्जाम नहीं देंगी यानि कि हिजाब नहीं तो एक्जाम भी देंगी इसके अलावा अब इरान में जो प्रोटेस्ट हो रहा है उसकी कहाने श्री होती है 13 सितंबर को 13 सितंबर को जो मैसा अमीनी है 22 साल की एक मिर्की है जो की तेहरान में अपनी फैमली की साथ घूनने जाती है और वहाँ पर वो हिजाब सोड़ा सही से नहीं पैनती है या फिर उनके बाल सोड़ा आगे आ रहे होती है जिसके वज़े से वहाँ की मौरल पुलिस उन्हें कस्ट करना है वहां की महिलाओं को चेक करना कि वहां का वो ड्रेस कोड फोलो कर रही है या नहीं अब यह सब शुरू होता है 1979 से जब इरान जो है कि इस्लामिक रेपब्लिक बन जाता है अंडर दर रूल ऑफ आयतला हमेली अब 1982 में उसको एक सरकारी आदेश बना दे जाता है और एक आयतला जो खुमेनी थे वो ही एक कट्रफन थी प्लामिक थे जो कि वह हिजाब को लेकर महिलाओं पर जब जस्ती ठोकते थे और वहां पर उन्होंने इसको एक रूल बना दिया जिसकी वएसे वहां पर महिलाओं को फोलो करना होता था अब वहां के रूलर ने उनको अब यहीं सोच वहां के इसलामी जुकत्रफन की उन्मी देखने को मिलती है उनका मानना है कि हिजाब पहनेंगे तो ही इसलामिक धर्म को माने जाएंगे नहीं तो नहीं ऐसे सोच के वहां इरान के राश्ट्रपती इब्राहीम राजीसी में कि वह फिलाल नीयॉक में है अम इंटर्भियर थी वह महिला ती अब इंटर्भियर महिला थे तो उन्होंने हिजाब नहीं कहoking ड sis अब अ अमेरिका में चॉइस हैं में आप विज़ाब करीं यहया किbasic रवातन की मर्दी है तो कहां पर इरान की राश्ट्त कशिर की है उन्होंने अपना इंटर्भी में दि और वह जो महिला थी, ऊचला मूल निवा सी इरान के हुटी और उनकी माता थी व्होर किस्ट्य थी अब उनका माना था थी, वो इंटर्व्यू तभी जब जाएंगे जब वो महिला हिजाब पहने जी तोट लेगी रास्के तोटी जईत रास्के मास अभावने इसके लिए उन का 40 मिन तक इंतिजार किया गया कि वह इंटर्व्यू देंगे लेकिन इंटर्व्यूर ने हिजाब नहीं पहना उन्होंने साफ बना कर दिया हिजाब पहनने से क्योंकि अमेरिका में आपकी चुछ है आपके इच्छा के अनुसार है, आपको अच्छा लगता है तो पहने, नहीं लगता है, तो कोई वाथि आप नहीं पहन सकते हैं। करना टेक हुआ कुछ इत्लामिस खात्राय चाथी है यह स्कूल में हिजाब पहन कराइब अब हवाल यह है कि अब अब पहन नहीं है तो वह अपने धार्जी थानों को जाके हिजाब पहन सकती है कूल का तो एक अपने ड्रेस कोड होता है कि इस बात को लेकर सचा है कि स्कूल में बहुं होना चाहिए कि वह हिजाब पहन कराएं अब इस बात पर भी कुछ लोग दोल रहे हैं कि फिल्त इसकी तो छोटे से ही अपने घर नीं यही कल्तर देखा है हिजाब पहने कर रहा है तो भुई कलचर from i.e.s schools के लिए कर रही है कि एख si schools में उन्हें हिजाब पहनेद दिया जा है पर इसमें ये बात है कि अगर नेमें स्थोते से से भी देखा है, जरूरिक नहीं है कि आपने भी भर में देखा है, वहीं सोंधी सारी स्कूर्ट में हुई इससे हम एक इग्जामपल से भी सबसकते हैं कि अगर मा लिज्जी एक सिसी छोटी बच्ची ने शुरू से ही अपने घर में देखा एकी महला है धूंबट करती हैं इसका मतलब ये तुड़ना है कि जो घर में घुंबट हो रहा है कि फूल भी घुंबट करके ही जाएगी जह जरूरी नहीं है तो आपने तो इस कुल्टर देखा है वह आप के घर के लिए है वह घर तक ही है यह नहीं है कि आप उसे स्कूल से भी पहनेगे कि स्कूल से भी इसमें ऐसा कोल भी अलग नहीं है तो वह एक अलग चीज है इस पूर की और घर की अलग चीज है अब जिजाब बैन होना चाहिए या नहीं यह फैसला सुप्रीम कोर्ट में सुरक्षित रखा गया है और इस पर 16 अक्टूबर तक फैसला आ भी जाएगा आशा करती हूं आज क वीडियो अच्छी लगए होगी